बुद्धिमान कौन? राजा प्रथम कक्षा में पढ़ता था, वह सबसे बुद्धिमान था, सभी उसका सम्मान करते थे, राजा को अधिक मान सम्मान पाता देख कर कक्षा के कुछ छात्र उससे इरश्या करने लगे, एक दिन येश ने अपने अध्यापक से पूछा, महुदै, राजा में ऐसी कौनसी विशेश बात है जो अन्य छात्रों में नहीं है? क्या हम उससे कम बुद्धिमान है? आप सदैव राजा की ही बढ़ाई करते हैं। यह सुनकर अध्यापक महुदै मुस्कुरा दिये, उन्होंने सभी छात्रों से उनकी बुद्धिमत्ता की परिक्षा लिनी चाही। उन्होंने श्यामपट पर एक लकीर खीच दी, फिर वे सभी छात्रों से बोले, जो इस लकीर को बिना कहीं से काटे छोटा कर देगा, वह ही सबसे बुद्धिमान कहलाएगा? सभी छात्र एक दूसरे की तरव देखने लगे और सोच में पड़ गए। अध्यापक ने बारी बारी से सभी छात्रों से इस प्रश्न का उत्तर पूछा, लेकिन कोई उत्तर नहीं दे पाया, अंत में अध्यापक महोदै ने राजा से इस प्रश्न का उत्तर पूछा राजा उठा और श्यामपट के पास जाकर उसने उस लकीर के बराबर एक बड़ी लकीर खीच दी अब अध्यापक ने सभी छात्रों से कहा देखो अब पहली लकीर बिना कहीं से काटे छोटी हो गई अब इर्श्या करने वाले सभी छात्र लज्जित हो गए उस दिन के बाद बच्चों ने अध्यापक से राजा की कभी शिकायत नहीं की